A very good morning to all. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो कि आपका N T A NET J R F का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सेक्शन है, जहां से आपको फाइव क्वेश्चंस मिलते हैं, मतलब दस नंबर के प्रश्न आपको आईसीटी वाले सेक्शन से मिलते हैं। और जो अदर आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हैं जहां पर Computer Aptitude, कंप्यूटर अवेयरनेस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं और यहाँ पर उन प्रश्नों को ही लिया गया है जिनकी प्रोबेबिलिटी है कि आपसे आगे आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके चार पार्ट पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे। और ये आज आपका पांचवा पार्ट है, फिफ्थ पार्ट है वीडियो का। चलिए हम बात करते हैं। Now first question is N M E I C T stand for option first National Mission on Education through I C T, second option National Mission on E Governance through I C T, third option National Mission on E Commerce through I C T, option four National Mission on E Learning through I C T. तो आपका यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, National Mission on Education through I C T, जो कि आपका थर्ड फरवरी 2009 को लॉन्च किया गया था। तीन फरवरी 2009 को भारत सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था कि आईसीटी के थ्रू स्टूडेंट को, टीचर्स को ट्रेन किया जाएगा, उनके अंदर आईसीटी के प्रति अवेयरनेस बढ़ाई जाएगी और जो हमारे टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेस हैं उनका यूटिलाइजेशन किया जाए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा यहाँ पर, which of the following is an instant messaging application. यहाँ पर इंस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन के बारे में पूछा गया है, कौन सा है आपका व्हाट्सएप, गूगल टॉक और वाइबर। यहाँ पर आपको नीचे कोड दिए गए हैं, जो राइट है उसको हमको ऑप्ट करना है। पहला A B, WhatsApp and Google Talk, second option Google Talk and Viber, third option only WhatsApp, fourth option WhatsApp, Google Talk, Viber. तो आपका यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ये तीनों आपके इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप हैं जिनके थ्रू हम चैटिंग करते हैं या अपने पिक्चर्स, अपनी फाइल को शेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, which of the following is an open source software. यहाँ पर बात हो रही ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, जैसा कि नाम से क्लियर है आपका, जिसका सोर्स सबके लिए ओपन हो या सबके लिए खुला हो, ठीक है। तो कौन से होते हैं open source software? Kind of program where the developer behind its choices release the source code free. यहाँ पर जो सोर्स कोड होता है वो फ्री होता है, कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है। M S Word, Windows, Mozilla Firefox, Acrobat Reader. तो आपका यहाँ पर मोजिला फायरफॉक्स है जिसको आप नॉर्मली ब्राउज़र पर जाकर आप वहाँ टाइप करेंगे मोजिला फायरफॉक्स, आप इसको डाउनलोड कर लेंगे और इंस्टॉल भी कर लेंगे। वहाँ पर आपसे कोई चार्ज नहीं मांगा जाता है, ना कोई यहाँ पर आपसे की मांगी जाएगी और आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। और वहीं अगर आप एम एस वर्ड को इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर आपसे की माँगता है। अगर आपने परचेस किया होता है तो आपके पास की होती है, परचेस नहीं किया होता है, किसी फ्रेंड से आपने शेयर किया तो फ्रेंड वहाँ पर आपको उसकी की देगा, उसके बाद ही इंस्टॉल होगा, मतलब सोर्स कोड आपको देगा, उसके बाद ही आप उसको इंस्टॉल कर पाएंगे। ठीक है, तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं? जिसमें सोर्स कोड फ्री होते हैं और सोर्स कोड की ज़रूरत नहीं होती है, ईज़िली हम इंस्टॉल कर लेते हैं नेट के थ्रू डाउनलोड करके, या हम पेन ड्राइव के थ्रू, या और अदर भी आपके हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, which of the following enables us to send the same letters to different person in M S Word. M S Word में वो कौन सा ऑप्शन होता है जिसमें फॉर एग्जांपल हमको एक लेटर भेजना है, सेम लेटर हमको 25 लोगों को भेजना है, 25 पीपल को भेजना है, तो हम कौन से ऑप्शन के थ्रू उस सेम लेटर को भेजेंगे? Mail join, mail copy, mail insert, mail merge. तो वो ऑप्शन आपका होता है मेल मर्ज। मेल मर्ज के थ्रू हम अपने एक सिंगल लेटर को, ठीक है, सेम लेटर्स को कई लोगों को भेज सकते हैं, मल्टीपल रिस्पोंडेंट को सेंड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा यहाँ पर, the process of copying files to a C D ROM is known as burning, zipping, digitising, ripping. जब हम सी डी रोम को या सी डी रोम के ऊपर किसी फाइल को कॉपी करते हैं उसको हम, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं बर्निंग, जिसके लिए आपके सॉफ्टवेयर आते हैं, नैरो आता है, आपने सुना होगा। नैरो के थ्रू क्या होता है, हम सीडी को बर्न करते हैं। और बाकी आप डायरेक्ट भी सीडी को बर्न कर सकते हैं। आपने डेटा कॉपी किया और सीडी सी डी रोम में जाकर उस ड्राइव को ओपन करते हैं, उसमें हम पेस्ट कर देते हैं, तो वहाँ पर भी डेटा आपका बर्न हो जाता है। लेकिन क्या होता है, जो हमारी सीडी की इमेज होती हैं, जो हमारे सॉफ्टवेयर होते हैं, स्पेशली फॉर एग्जांपल विंडो, आपको अगर विंडो इंस्टॉल करना है तो आप उसको नैरो के थ्री थ्रू ही बर्न करेंगे। आप डायरेक्टली बर्न करते हैं तो वो विंडो इंस्टॉल नहीं होती है और प्रॉब्लम्स हमको वहाँ पर आती हैं। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, हम बर्निंग प्रोसेस कहते हैं, जब हमारा डेटा सी डी रोम पर कॉपी होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, D V D technology uses an optical media to store the digital data, D V D is known as. D D, यहाँ पर डी वी डी की फुल फॉर्म आपको बताना है कि डी वी डी की फुल फॉर्म क्या होती है। Digital vector disc, digital volume disc, digital versatile disc, digital visualisation disc. तो आपको जो डी वी डी की फुल फॉर्म होती है वो होती है digital versatile disc. Option third यहाँ पर आपका करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा यहाँ पर, what is the full form of USB as used in computer related activities. यहाँ पर आपको यूएसबी की फुल फॉर्म बतानी है। नॉर्मली आप यूएसबी को जानते हैं, नाम भी सुना होगा। तो यहाँ पर फुल फॉर्म क्या होती है? Ultra security block, universal security block, universal serial bus, united serial bus. तो यूएसबी की फुल फॉर्म आपकी होती है universal serial bus. Universal serial bus या यूएसबी क्या होता है? An external serial bus interface standard for connecting peripheral devices. USB के थ्रू, यूएसबी पोर्ट के थ्रू हमारे जो पेरिफेरल होते हैं, जो हार्डवेयर डिवाइसेस होते हैं, उनको हम कनेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल आपका माउस हो जाता है, आपका कीबोर्ड हो जाता है, आपका प्रिंटर हो जाता है, हम पेन ड्राइव भी यूएसबी में लगाते हैं, ठीक है। मोबाइल का डेटा ट्रांसफ़र हमको करना होता है तो हम यूएसबी में लगाते हैं। तो ये आपके क्या होते हैं? Universal serial bus. Question number आठ है हमारा, a new laptop has been produced that weightless. एक नए लैपटॉप को प्रोड्यूस किया गया है जिसका वेट कम है, ठीक है, स्मॉलर छोटा है आकृति में, यूजेस लेस पावर और बिजली की खपत भी कम होती है देन प्रीवियस लैपटॉप मॉडल, जो पुराना लैपटॉप मॉडल है उससे। तो which of the following technology, तो इसमें कौन सी टेक्नोलॉजी को इंक्लूड किया गया है कि वेट कम है, स्मॉल है और पावर भी कम खपत होती है। Universal serial bus mouse, faster random access memory, Blu-ray device, solid state hard drive. तो आपका यहाँ पर ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा, सॉलिड स्टेट हार्ड ड्राइव। अब हार्ड ड्राइव की जब बात होती है तो आपने सिस्टम देखे होंगे पुराने, ठीक है। क्या होता है, जो हार्ड ड्राइव होती है H D D, hard disk drive, तो उसमें क्या होता है, उसके अंदर जो डेटा हमारा स्टोर होता है सेक्टर में डिवाइड रहता है, उसके अंदर मैकेनिकल प्लेट्स होते हैं जिनको मैग्नेटिक प्लेट्स भी बोलते हैं। तो वो जो सी डी डी वी डी की तरह होती हैं, काफ़ी वजन उसमें ज़्यादा होता है, वेट बहुत ज़्यादा होता है, और उसमें जब हम डेटा रीड राइट करते हैं तो एक मूविंग हेड होता है, वो उसके ऊपर मूव करता है, उसके बाद डेटा रीड होता है और डेटा राइट होता है। सॉलिड स्टेट हार्ड ड्राइव में क्या होता है, मैकेनिकल प्लेट्स नहीं होती है, यहाँ पर होती है मेमोरी चिप्स, जिनकी वजह से इसका वेट बहुत कम होता है और वह फास्टली डेटा यहाँ पर रीड राइट होता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, एक तरफ आपकी एच डी डी है जो पुराने कंप्यूटर्स में यूज़ होती थी, जिसका वेट बहुत ज़्यादा होता था, और सेकंड साइड में आपकी S S H D solid state hard drive है जिसमें चिप्स का यूज़ होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा यहाँ पर, which of the following is a characteristic of web 2.0 application. Multiple users schedule their time to use web 2.0 application one by one. Web 2.0 applications are focused on the ability for people to collaborate and share information online. Option 3, Web 2.0 application provide users with content rather than facilitating users to create it.
Option four, web 2.0 application use only static page. तो आपका यहाँ पर ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा। Web 2.0 application are focused on ability for people to collaborate and share information online. ये आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं प्रीवियसली आपके NTA NET JRF exam में पूछे जा चुके हैं, और जो अदर आपके एग्जाम हैं आपके जहाँ पर Computer Aptitude पूछा जाता है वहाँ पर भी आपके मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा यहाँ पर, which of the following correctly list computer memory type highest to lowest speed. यहाँ पर आपको स्पीड के बेस पर मेमोरी को कैटेगराइज करना है हाईएस्ट टू लोएस्ट, कौन सी मेमोरी सबसे तेज गति की होती है, ठीक है। तो यहाँ आपको, यहाँ पर आपको मेमोरी को हाईएस्ट टू लोएस्ट बताना किसके बिहाफ पर, स्पीड के बेस पर, ठीक है। Option first secondary storage, main memory RAM, cache memory, CPU register. Second CPU register, cache memory या कैश मेमोरी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। Secondary storage, main memory, RAM. Third CPU registers, cache memory, main memory, secondary storage. Option four cache memory, CPU register, main memory, secondary storage. तो यहाँ पर जो सबसे फास्ट होती है वो होती है सबसे ज़्यादा फास्ट सीपीयू रजिस्टर, उसके बाद कैश मेमोरी, उसके बाद मेन मेमोरी रैम, और जो आपके सेकेंडरी स्टोरेज होता है, जो आपकी हार्ड डिस्क ड्राइव होती है, उसकी स्पीड सबसे कम होती है। सबसे ज़्यादा स्पीड होती है आपकी सीपीयू रजिस्टर्स की, जो आपके सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट्स के पार्ट होते हैं उसी में इंक्लूड रहती है। उसके बाद कैश मेमोरी आती है जो बहुत फास्ट होती है, उसके बाद आप रैम आ जाता है और सबसे लास्ट में आपका सेकेंडरी स्टोरेज आता है। Question number eleven, an unsolicited email message sent to many recipient at once is. एक बार में एक मेल से कई लोगों को, ठीक है, ईमेल भेजा जाता है, सौ, दो सौ, पाँच सौ, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, वॉर्म, वायरस, थ्रेट, स्पैम। तो वो होते हैं आपके स्पैम। जो आपका एक ईमेल जब आप खोलते हैं तो आपको वहाँ पर स्पैम नाम का फोल्डर दिखता है जहाँ पर आपको अनवांटेड मैसेज मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, S M T P is acronym for. यहाँ पर एस एम टी पी की फुल फॉर्म पूछी गई है, simple mail transfer protocol, simple mail terminal protocol, simple mail transfer protocol, simple mail transition protocol. तो आपका यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा या ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ठीक है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जिसके थ्रू हम अपने मेल को एक्सचेंज करते हैं, सेंड करते हैं, रिसीव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पर मेमोरी के बारे में आपको बताना है। ठीक है, लास्ट टाइम आपका N T A NET JRF exam में आया भी है क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर आपने मोस्टली ये टेराबाइट तक मेमोरी पढ़ी होती है, इसके आगे आपको मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होगा, और जो आपके IT field के हैं वो लोग अवेयर रहते हैं, लेकिन नॉर्मली जो लोग IT field से नहीं हैं उनके लिए ये चीज़ें नहीं होती हैं। तो आपका सबसे मेगाबाइट, ठीक है, मेगाबाइट के बाद आपका गीगाबाइट, गीगाबाइट के बाद आपका टेराबाइट, टेराबाइट पेटाबाइट, एक्साबाइट और zettabyte. One G B equal to one zero two four M B, ठीक है, टेराबाइट वन टी बी आपका, जिसके अंदर one zero two four G B, petabyte के अंदर आपका one zero two four T B, exabyte के अंदर आपका one zero two four P B या पेटाबाइट, और आपका जो वन जी बी हो जेड बी होता है उसके अंदर आपका one zero two four exabyte. ठीक है, तो ये इसको आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे इसका, क्योंकि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपका टेराबाइट तक आपको याद रहता है, पेटाबाइट, एक्साबाइट, जेटाबाइट को भी आपको याद करना है, उसको रिमाइंड या रिकॉल करना है आगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारा, An is a computer program that spread by inserting copies to itself into other executable code और डॉक्यूमेंट। वो कौन सी फाइल होती हैं जो अपने आप इंसर्ट हो जाती हैं फिर कॉपी होती रहती हैं? Operating system, computer virus, firewall, antivirus user. तो ये आपका होता है कंप्यूटर वायरस जो अपने आप कॉपी होते हैं और कॉपी होते जाते हैं, नंबर ऑफ फाइल्स आपके कंप्यूटर सिस्टम पर, आपके मोबाइल पर इंक्रीज होते जाते हैं। Question number fifteen, in computer terminology which of the following describe device driver. आपको यहाँ पर डिवाइस ड्राइवर के बारे में बताना है कि डिवाइस ड्राइवर क्या होते हैं। ठीक है, hardware that allows interaction between peripheral device and the operating system, software that allow the user to control the operating system, software that allow interaction between peripheral device and the operating system, software that allow user to control the operating system. तो आपका यहाँ पर होगा third option correct, software that allows interaction between peripheral device and the operating system. For example, आपके आपके लैपटॉप में साउंड लगे होते हैं, ठीक है, तो वो साउंड की आवाज़ आने के लिए आपको डिवाइस ड्राइवर डाउनलोड करने होते हैं या इंस्टॉल करने होते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे आपने देखा होगा कभी कभी विंडो डालने के बाद में जब हम विंडो कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं तो हमारे साउंड से क्या होता है, आवाज़ नहीं आ रही होती, हमारे स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा होता है, तो हम वहाँ पर डिवाइस ड्राइवर को इंस्टॉल करते हैं और हमारे साउंड प्रॉपर वर्क करने लगते हैं। तो ये क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे हार्डवेयर को, हमारे पेरिफेरल डिवाइसेस को ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कनेक्ट करते हैं और वो वर्क कर पाते हैं। Question number 16, Bluetooth is a type of radio wave information transmission system is good for about. जो ब्लूटूथ का यूज़ हम करते हैं उसकी रेंज कितनी होती है, कितनी रेंज में वो अच्छे से काम करता है, 30 फीट, 30 यार्ड, 30 माइल्स, 30, ठीक है, मील या 300 मील। तो यहाँ आपकी जो ब्लूटूथ की रेंज होती है वो 30 फीट की होती है, 30 फीट तक ईजिली काम करता है। उसके बाद में आप देखेंगे तो आपको जो आपके सिग्नल हैं वो वीक होने लगते हैं, आपकी वॉइस है, आपकी डेटा क्वालिटी है उसमें क्या होता है, रिड्यूस होने लगती है। क्वेश्चन नंबर 17 है हमारा, इनकोडिंग और scrambling data for transmission across a network is known as protection, detection, encryption, decryption. तो आपका होता है इंक्रिप्शन, ठीक है, जब हम डेटा को इनकोड करते हैं। Question number 18, identify the IP address from the following. तो यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई करना है आईपी एड्रेस को, ठीक है। तो आईपी एड्रेस को हम जब आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, तो आई यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका डॉट दिया हुआ है और जो आपके ऊपर वाले में देख रहे हैं आप क्या है, डॉट नहीं दिए हैं, डैश दिए हैं। तो आईपी एड्रेस में कभी भी डैश नहीं होते हैं, कभी एट the rate का यूज़ नहीं होता है, ठीक है, केवल डॉट का यूज़ होता है आईपी एड्रेस में। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। फर्स्ट ऑप्शन में आप देख रहे होंगे three hundred dash two one five dash three one seven dash three, wrong है आपका, ठीक है। सेकंड आपका देख रहे हैं डैश दिया है, उसके साथ में एट द रेट भी दिया है, एट द रेट का यूज़ कभी नहीं होता, डैश और डैश का यूज़ कभी नहीं होता। थर्ड में आप देख रहे हैं ओनली डॉट का यूज़ किया गया है, तो ये आपका करेक्ट है। फोर्थ में आप फिर देख रहे हैं कि डैश का यूज़ कर दिया गया, जो आपके रॉन्ग हैं। क्वेश्चन नंबर 19 की हम बात करते हैं, personal computer uses a number of chips mounted on a circuit board called. यहाँ पर बात हो रही है कंप्यूटर के अंदर कौन सा बोर्ड होता है जिसके ऊपर आपके चिप्स लगे होते हैं, आपके रैम, रोम, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, और जितने भी आपके अदर डिवाइसेस होती हैं उसके ऊपर माउंटेड होते हैं, micro processor, system board, daughter board, mother board, तो उसको हम बोलते हैं मदरबोर्ड। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। Question number 20 last question है हमारा, T C P I P is necessary is one is to connect to the.
Phone line, LAN, internet server. T C P I C I P transmission control protocol और इंटरनेट प्रोटोकॉल किसके लिए यूज़ ज़रूरी है? इंटरनेट चलाने के लिए इन प्रोटोकॉल्स का यूज़ हमको करना होता है। इस वीडियो में हमने डिस्कस किए हैं ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके प्रीवियसली पूछे जा चुके हैं और मैक्सिमम जो आपके एग्जाम होते हैं जहां पर Computer Aptitude पूछा जाता है वहां पर रिपीट भी होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नए क्वेश्चंस के साथ में मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.